नमस्कार, The Lallantop देख रहे हैं आप और मैं गरिमा। Shoaib Akhtar Pakistan cricket team के पूर्व तेज गेंदबाज, क्रिकेट से संन्यास लेने के बाद Shoaib Akhtar अक्सर अपने बयानों से चर्चा में रहते हैं और इस बार फिर से उन्होंने ऐसा ही एक बयान दिया है। शोएब का कहना है कि Sachin Tendulkar की वजह से उनका भारत आना बंद हो सकता था। बकौल शोएब, उनके किए एक मजाक से सचिन को चोट लगते लगते बची और अगर सचिन चोटिल हो जाते तो निश्चित तौर पर भारत की जनता उन्हें कभी भी अपने देश में नहीं देखना चाहती। Shoaib Akhtar ने अपने एक हालिया इंटरव्यू में 2007-8 के भारत दौरे का एक किस्सा शेयर किया। शोएब के मुताबिक दोनों ही टीमों के खिलाड़ी एक अवार्ड फंक्शन के लिए इकट्ठा हुए थे, जहां शोएब ने Sachin Tendulkar के साथ मजाक करने की कोशिश की, लेकिन ये मजाक उल्टा शोएब पर ही भारी पड़ गया। शोएब का कहना है कि अगर उस हादसे के दौरान सचिन को चोट लग जाती तो उनका भारत आना बंद हो जाता। हालांकि ऐसा कुछ हुआ नहीं। शोएब ने स्पोर्ट्स कीड़ा से बात करते हुए कहा, अगर पाकिस्तान के अलावा किसी और देश में मुझे बहुत सारा प्यार मिला तो वह है इंडिया। इंडिया से मेरी बहुत सी अच्छी यादें जुड़ी हैं। 2007-8 के टूर के समय एक अवार्ड फंक्शन हुआ था। फंक्शन के बाद सभी खिलाड़ी एक दूसरे से मिल रहे थे। हमेशा की तरह कुछ अलग करना चाहते थे शोएब। मैंने मजाक में सचिन को उठाना चाहा, मैंने उन्हें उठा भी लिया था, लेकिन तभी वो मेरे हाथों से फिसल गए और जमीन पर गिर पड़े। वो इतनी जोर से तो नहीं गिरे, पर मुझे लगा कि आज मैं मर गया। मैं डर गया कि अगर सचिन को चोट लग गई और वो अनफिट हो गए तो मुझे दोबारा कभी इंडिया के लिए वीजा नहीं मिलेगा। भारत के लोग मुझे कभी भी वापस नहीं आने देंगे। शोएब ने आगे बात करते हुए कहा कि सचिन को चोट तो नहीं लगी, लेकिन इस हादसे के बाद उन्होंने पाकिस्तानी गेंदबाजों की जो धुनाई की, उसे देखकर शोएब ये सोचने पर मजबूर हो गए कि काश सचिन चोटिल ही हो जाते। शोएब ने कहा, जब वो गिरे तो मुझे लगा कि आज मेरा काम तमाम है। मैंने जाकर उन्हें गले लगाया और उनसे पूछा कि क्या ठीक हो, तो उन्होंने कहा कि हाँ, मुझे कुछ नहीं हुआ। आगे चलकर तेंदुलकर ने हमें सीरीज में खूब धोया। उस समय पर तो मैंने सोचा कि काश तेंदुलकर अनफिट हो जाते। बता दें कि ये उस दौर की बात है जब दोनों देश द्विपक्षीय सीरीज के लिए एक दूसरे के यहाँ आया जाया करते थे, लेकिन भारत और पाकिस्तान के बीच क्रिकेट की ये जंग अब सिर्फ आईसीसी इवेंट्स में ही दिखती है। इस वीडियो के लिए रिसर्च की है प्रवीण ने। आप देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।